गुड मॉर्निंग बच्चों, glow of physics में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लेंसों पर आंकिक प्रश्न, और ये दूसरो, दूसरी वीडियो में आपको बता रहा हूँ। तो प्यारे बच्चों, सीधे लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन की ओर। एक अवतल, अवतलोत्तल लेंस के अवतल तथा उत्तल पृष्ठों की वक्रता त्रिज्याएं क्रमशः 15 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो कैसा है बच्चों ये अवतलोत्तल, एक तल तो इसका, ये देखिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर ध्यान देना है, एक तल तो क्या है अवतल है और दूसरा तल क्या है बच्चों इसका उत्तल है। ठीक है, ध्यान देंगे बच्चों। तो इसकी इस ये देखो इसका सेंटर हो गया। अब देखिए बच्चों यहाँ पर आपको ध्यान देना है। ठीक है, तो आर वन भी, ये देखो ये अवतल है, अव-, अवतल का भी आर वन इधर ही आएगा और इसका जो, अ, आर टू है उत्तल का जो, उत्तल की जो वक्रता त्रिज्या वो भी इधर आएगी और अवतल की भी वक्रता त्रिज्या बाईं ओर आएगी, तो दोनों माइनस हो जाएंगे बच्चों। तो आर वन अवतल की मान रखी मैंने, ये देखिए अवतल तथा उत्तल वक्रता त्रिज्याएं ऋण 15 सेंटीमीटर, ये ऋण 15 सेंटीमीटर हो जाएगा। और उत्तल लेंस की जो वक्रता त्रिज्या है वो भी माइनस होगी क्योंकि दोनों बाईं ओर हैं। आपको सबसे पहले ये ध्यान देना है बच्चों। यदि कांच का अपवर्तनांक, तो कांच का अपवर्तनांक जो होता है वो निरपेक्ष होता है हवा के सापेक्ष, ये दे रखा बच्चों 1.5, ये देखिए, तथा एक द्रव का अपवर्तनांक, तो द्रव का अपवर्तनांक ये भी पानी की हवा के सापेक्ष एन, एन ए एल बराबर ये दे रखा है बच्चों, कितना दे रखा है 1.7 है ना। लेंस की वाई तथा द्रव में फोकस दूरी ज्ञात करो बच्चों। तो द्रव में फोकस दूरी ज्ञात करने के लिए आपको जो है बच्चों द्रव के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक ज्ञात करने का, जो कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक एन ए जी बटे कितने किसके बराबर हो जाए एन ए एल के बराबर हो जाएगा बच्चों। ठीक है, है ना। और एन ए जी कितना दिया है बच्चों 1.5 दिया है, एन ए एल कितना दिया है 1.7। सबसे पहले हम ये ज्ञात कर देंगे बच्चों। अब बच्चों हमारे पास एक फॉर्मूला है, एक फॉर्मूला है जिससे हम इसके क्वेश्चन कर रहे हैं। वन अपॉन एफ बराबर होता है बच्चों एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू, ये इसका फॉर्मूला है बच्चों। तो पहले हम हवा में निकाल देते हैं बच्चों। तो प्यारे बच्चों हवा में निकालने के लिए हमें फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। वन अपॉन एफ हवा में निकालना एफ ए, तो हवा में है, है आपका लेंस, तो कितना हो जाएगा अपवर्तनांक कितना हो जाएगा बच्चों N A G minus one एक बटे आर वन, एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू हो जाएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। और वन अपॉन एफ ए बराबर एन ए जी दिया है बच्चों, एक दशमलव पाँच दिया है minus one, R one R two भी दिए हैं बच्चों, एक बटे माइनस कितना है पंद्रह, ठीक है, और माइनस एक बटे माइनस टेन, ठीक है बच्चों, एक कितना हो जाएगा माइनस टेन, ठीक है ना। ये देखिए बच्चों, तो अब जो है आपको इसको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। एक के लिए कितना दिया है वक्रता पंद्रह सेंटीमीटर, और दूसरे के लिए कितनी दी है, दूसरे के लिए कितनी दी बच्चों, एक में आपको पंद्रह सेंटीमीटर है और दूसरी कितनी है बच्चों, दस सेंटीमीटर है, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व कर देंगे बच्चों, थोड़ा सा आप अपना थोड़ा सा पेन उठाइए और सॉल्व करिए बच्चों। वन अपॉन एफ ए बराबर हो जाएगा पॉइंट फाइव, ठीक है बच्चों। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर माइनस ऊपर जाएगा, माइनस एक बटे पंद्रह, माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा एक बटे दस, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा पॉइंट फाइव और दोनों का एलसीएम कितना आ गया बच्चों, थर्टी आ गया है, और ये माइनस टू आ जाएगा और ये प्लस कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो अब कितना हो गया, वन अपॉन एफ ए बराबर कितना हो गया बच्चों, पॉइंट फाइव इंटू कितना हो जाएगा बच्चों, ये वन हो जाएगा, और बाई कितना हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा। इसका क्या मतलब होगा बच्चों, इसका क्या मतलब, एफ ए निकालेंगे हम, एफ ए निकालेंगे बच्चों तो कितना हो जाएगा बच्चों, थर्टी बाई पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये हो जाएगा तीन सौ बटे पाँच, तो पाँच छक्के तीस, ये हो जाएगा बच्चों साठ, ठीक है बच्चों। तो अब हमारे पास जो है वाई में फोकस दूरी कितनी आ गई बच्चों, साठ आ गई। अब हमने किस में निकालनी है बच्चों, अब हमने किस में निकालना है बच्चों, हमने निकालना है ए, पानी में। पानी में हमने क्या निकालनी है, फोकस दूरी ज्ञात करनी है बच्चों, ठीक है। तो पानी में फोकस दूरी ज्ञात करनी है, ये तो पानी में फोकस दूरी ज्ञात करनी है, तो क्या हो जाएगा formula, one upon F L बराबर N L G minus one, ठीक है बच्चों। फिर वही एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू, ठीक है बच्चों। और ये मैंने निकाल रखा बच्चों, एन ए एल निकाल रखा, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर देखिए बच्चों, एन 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 एल जी की वैल्यू वन पॉइंट फाइव बटे वन पॉइंट सेवन, ठीक है बच्चों, ये निकाल रखा है हमने। तो वन अपॉन एफ एल बराबर वन पॉइंट फाइव <coughs> सॉरी बच्चों divided one point seven minus one, और ये दोनों हमने हमारे पास है, ये है माइनस फिफ्टीन और ये है माइनस टेन, ठीक है बच्चों। ये देखिए बच्चों, ठीक है ना। तो one upon F L, one upon F L बराबर इन दोनों का एलसीएम निकाला वन पॉइंट सेवन, तो one point five minus one point seven, ये देखिए बच्चों ये कितना हो गया बच्चों, दोनों का एलसीएम कितना हो गया बच्चों, थर्टी हो गया, और ये माइनस टू हो जाएगा, ये माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है बच्चों। अब हमने इसको सॉल्व करना है, ठीक है बच्चों। तो वन अपॉन एफ एल बराबर कितना आएगा बच्चों, वन पॉइंट फाइव में से वन पॉइंट सेवन घटाएंगे, minus two point minus two divided by one point seven into ये कितना हो जाएगा वन, ये वन हो जाएगा, वन अपॉन थर्टी। <coughs> सॉरी बच्चों, एफ एल निकालेंगे तो उल्टा कर देंगे, एफ एल निकालेंगे तो उल्टा हो जाएगा, one point seven into thirty divided by minus यहाँ चला जाएगा पॉइंट टू, ठीक है बच्चों, पॉइंट कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। आप देखिए बच्चों, इसको मैंने सेवनटीन कर दिया इंटू थर्टी डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा बच्चों, टू हो जाएगा, ठीक है ना बच्चों। टू से इसको डिवाइड कर देंगे, ये फिफ्टीन हो जाएगा, तो पंद्रह से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, पंद्रह, पंद्रह सत्ता एक सौ पाँच, एक सौ पाँच को पाँच, पंद्रह सत्ता एक सौ पाँच को पाँच हासिल दस हो जाएगी, पंद्रह क्रम पंद्रह दस कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, तो दो सौ पचपन। और क्या आ रहा है बच्चों, यहाँ पर माइनस भी है, माइनस दो सौ पचपन सेंटीमीटर आगे बच्चों। तो प्यारे बच्चों काफ़ी क्वेश्चन हमने इसमें कर दिए हैं और इसकी प्रैक्टिस हमारी हो रही है। और अब जो है हम लिए चलते हैं आपको दूसरे क्वेश्चन की ओर। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। एक उत्तल लेंस के दोनों पृष्ठों की वक्रता त्रिज्याएं समान हैं तथा लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच है। सिद्ध कीजिए कि लेंस की फोकस दूरी लेंस की वक्रता त्रिज्या के बराबर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन बच्चों, पूछा जाता है बच्चों। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले आपको देखना है, एक उत्तल लेंस है बच्चों और इसकी वक्रता त्रिज्या, ये देखो यहाँ पर इसका प्रकाशित केंद्र हो गया, तो इधर को इधर को इसकी जो पहली वक्रता त्रिज्या इधर को होगी और इधर को क्या होगी बच्चों, इसकी वक्रता त्रिज्या जो कि माइनस हो जाएगी, बाईं ओर हो जाएगी, ठीक है बच्चों, दूसरी वक्रता त्रिज्या, ठीक है। और ये दोनों क्या क्या है आपस में बराबर हैं, आर वन बराबर आर टू बराबर मैंने आर लिख दिया बच्चों, ठीक है।
तो आर वन तो आर ई के बराबर आएगा बच्चों, लेकिन आर टू जो है बराबर तो है, लेकिन आर टू क्या हो जाएगा, माइनस आर हो जाएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, और लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक दे रखा है बच्चों, एन बराबर एक दशमलव पाँच दे रखा है बच्चों। तो फॉर्मूला लगाएंगे वन अपॉन एफ, ठीक है बच्चों, बराबर एन माइनस वन एक बटे आर वन, एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। ठीक है बच्चों, एक्चुअली बच्चों जो है, जो यहाँ पर एन है, ये एन है, ये क्या है बच्चों, कांच का लेंस का निरपेक्ष अपवर्तनांक है बच्चों। ठीक है बच्चों, मैंने इसको एन ही यहाँ पे लिखा है बच्चों। अब बच्चों क्या हो जाएगा, हमने फोकस दूरी इसमें बतानी है कि त्रिज्या के बराबर होगी, तो वन अपॉन एफ बराबर एन एक दशमलव पाँच माइनस वन, ये देखिए बच्चों एक बटे आर वन कितना है, आर के बराबर है, माइनस एक बटे आर टू कितना है, माइनस आर के बराबर है। ये देखिए बच्चों, तो वन अपॉन एफ कितना हो जाएगा बच्चों, पॉइंट फाइव इंटू, ये देखिए बच्चों माइनस माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा एक बटा आर प्लस एक बटा आर हो जाएगा। ये देखिए बच्चों, तो वन अपॉन एफ कितना आ गया, वन अपॉन एफ बराबर कितना आ गया, पॉइंट फाइव। ठीक है बच्चों, और ये कितना हो जाएगा, वन, वन बटे आर प्लस वन बटे आर दैट इज टू बटे आर हो जाएगा। और जब पॉइंट फाइव को टू से मल्टीप्लाएंगे तो वन अपॉन आर आ जाएगा बच्चों। अब देखिए बच्चों, जब वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन आर है तो एफ बराबर क्या हो गया, आर हो गया। तो हमने ये प्रूव कर दिया है, क्या प्रूव कर दिया, लेंस की, लेंस की फोकस दूरी, लेंस की फोकस दूरी, लेंस की फोकस दूरी, फोकस दूरी व वक्रता त्रिज्याएं, वक्रता त्रिज्याएं, त्रिज्याएं क्या है बच्चों, समान है। ये हमने प्रूफ कर दिया है बच्चों। ठीक है बच्चों, लिए चलते हैं आपको दूसरे क्वेश्चन की ओर। प्यारे बच्चों, आप क्वेश्चन को पढ़िए बच्चों। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक उभयोत्तल लेंस की दोनों वक्रता त्रिज्याएं 20 सेंटीमीटर हैं तथा लेंस के कांच का अपवर्तनांक 1.5 है, लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करो। ठीक है बच्चों, देखो बच्चों आर वन बराबर 20 सेंटीमीटर ये दाईं ओर होगा बच्चों, और आर टू भी 20 सेंटीमीटर है लेकिन ये बाईं ओर पड़ेगा बच्चों। ये देखो वक्रता त्रिज्याएं 20 सेंटीमीटर हैं और लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक एन बराबर कितना है बच्चों, 1.5। मैंने क्या कहा था बच्चों, जनरली जो है मैंने एन को क्या लिखा है, एन ए जी को ये एन, एन लिख दिया बच्चों। ठीक है बच्चों, वो 1.5 दे रखा है बच्चों। तो फॉर्मूला क्या होगा बच्चों, वन अपॉन एफ बराबर एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू, ये फॉर्मूला हमने इसमें लगाए बच्चों। ये देखिए बच्चों, एग्जाम में जो है आपको फॉर्मूले को इस प्रकार से लिख देना है। ये फॉर्मूला आप इसमें लगा रहे हैं बच्चों। तो हमने फोकस दूरी ज्ञात करनी है, तो वन अपॉन एफ बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, वन अपॉन एफ बराबर कितना हो जाएगा, एन एक दशमलव पाँच है माइनस वन, ठीक है बच्चों। तो ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा बच्चों, एक one upon twenty minus minus one upon twenty. ये देखिए बच्चों, अब फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, वन अपॉन एफ बराबर ये पॉइंट फाइव हो जाएगा और यहाँ पर A one upon twenty plus one upon twenty हो जाएगा बच्चों। तो वन अपॉन एफ बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, कितना हो जाएगा बच्चों बताइए, point five into two upon two upon twenty. और जब हम जो है पॉइंट फाइव को टू से मल्टीप्लाई तो वन आता, one upon one upon twenty. तो एफ कितना हो गया बच्चों, एफ कितना हो गया बच्चों, ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, हमने इसकी क्या निकाल दी है, फोकस दूरी भी ज्ञात कर दी है। तो प्यारे बच्चों, पूरी आशा करता हूं कि आपको ये न्यूमेरिकल आ गए होंगे। तो प्यारे बच्चों, यदि आप चैनल पर बने हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस करते हुए नोटिफिकेशन ऑन कर दो, ताकि glow of physics के द्वारा समय समय पर आपको उपयोगी वीडियो मिलती रहे। एक बार पुनः चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत आभार और धन्यवाद।